Hello students, I am Manoj sir from Learning Point. तो बेटा आज का टॉपिक है complex sentence. जैसा कि अभी synthesis मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, सिंपल सेंटेंसेस समाप्त हो चुके हैं और आज का पहला टॉपिक है complex sentence. ओके, तो देखिए पहले तो हमें ये समझना होगा कि complex sentence की पहचान क्या होती है। complex sentence में एक प्रिंसिपल क्लॉज तथा एक या एक से अधिक सबऑर्डिनेट क्लॉज होते हैं। सबसे बड़ी बात क्या है कि आज हम लोग जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं ये नाउन क्लॉज पर आधारित complex sentence के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। सबसे पहले आप ये भी बेटा जानना कि सबऑर्डिनेट क्लॉज तीन प्रकार के होते हैं, नाउन क्लॉज, एडजेक्टिव क्लॉज और एडवर्ब क्लॉज। तो आज हम लोग पढ़ेंगे नाउन क्लॉज के बारे में। तो देखिए नाउन क्लॉज में हम जब सेंटेंस को कंबाइन करते हैं तो उसमें कौन-कौन से कंजंक्शन का प्रयोग हम करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने लिख दिया है who, which, where, why, what, when, that, if, whether. ये जितने भी वर्ड्स लिखे गए हैं, जितने भी ये कंजंक्शंस हैं, इनका जो मीनिंग निकलता है क से शुरू होता है। ये बहुत ध्यान देने की बात है। देखिए मैंने इसको हिंदी में भी लिख दिया है, इनका अर्थ क से शुरू होता है। जैसे हु, हु मतलब क्या होगा, कौन, क से शुरू हो रहा है। विच कौन सा, कौन सी, वेयर कहाँ, वाई क्यों, ओके, व्हाट क्या, व्हेन कब, that means की होता है, if means भी की होता है और वेदर मीन्स भी की क्या, ये होते हैं। ओके, तो बेटा आज हम लोग जो पढ़ेंगे तो आपको ये भी समझना होगा कि जब complex sentence आप बनाते हो, फिर से मैं आपको रिपीट कर दे रहा हूँ, जब भी आप complex sentence बनाओगे उसका मेन पहचान है कि उसमें एक प्रिंसिपल क्लॉज और एक या एक से अधिक सबऑर्डिनेट क्लॉज होते हैं। तो देखिए मैं आपको बहुत सारे रूल और नियम के अंदर लेकर नहीं जाना चाहता हूँ, क्योंकि बेटा आज आप रूल और नियम में ज़्यादा फंसे रहोगे तो मेन आपका कॉन्सेप्ट कभी क्लियर नहीं होगा। अब आज आपको मैं सीधे कॉन्सेप्ट पर लेकर आता हूँ। कभी भी इस तरह के सेंटेंस आएंगे आप इसको इजीली आप कंबाइन करोगे। बस यही चीज़ है कि आपको मेन बेस समझना है कि इसका बनाने का मेथड क्या होता है, और ये मैं बहुत ही आसान तरीका से आपको बताऊंगा ताकि आपको नाउन क्लॉज में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो बेटा आप वीडियो को बस इतना ही करना कि शुरू से लेकर अंत तक देखना। आपको वीडियो पसंद आती है तो इसको शेयर लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना और सब्सक्राइब करने के लिए भी प्रेरित करना। ओके, तो कम ऑन द पॉइंट, आते हैं पॉइंट पर। देखिए इस सेंटेंस में दिया है you are a thief, you are a thief, तुम एक चोर हो।
It is known to all, यह सभी को पता है। अब देखिए जब इस सेंटेंस को आप कंबाइन करोगे तो बहुत ध्यान से समझना होगा। Okay, you are a thief, तुम एक चोर हो। It is known to all, आपको मैं एक चीज बता दूं, आप देखना दोनों पार्ट में कोई एक पार्ट अधूरा सा लगेगा, आपको क्लियर पता नहीं चलता, उसका अर्थ में अंत में ये मीनिंग निकलता है क्या, क्या, आपको ये ध्यान देना होगा। यही क्या, व्हाट, व्हाट यानी क्या। जब क्या जो मीनिंग निकलेगा, जिस पार्ट से क्या का मीनिंग निकलता है उसको आपको सेंटेंस में पहले लिखना है। इतनी ही सी बात आपको जानना है। अब देखिए जैसे पहला एग्जाम्पल है यू आर अ थीफ, तुम एक चोर हो, और यहाँ दिया है कि it is known to all, तो इस पार्ट का कोई मीनिंग क्लियर स्पष्ट नहीं हो पा रहा है। It is known to all, यह सभी को पता है, क्या क्या पता है, तो पहले इसको हम लिखेंगे it is known to all, it is known to all, it is known to all, यह सभी को पता है। तो क्या पता है, अब क्या करेंगे कि यहां पर दैट का प्रयोग करेंगे, दैट, अब इसको लिख देंगे you are a thief, you are a thief, यह सभी को पता है कि तुम एक चोर हो। ओके, इस तरह से बनाना है। अगला एग्जाम्पल देखिए, ही डज नॉट नो, वह नहीं जानता है। हु इज सी, वह कौन है। ओके, अब देखिए इसका ही डज नॉट नो, वह नहीं जानता है, क्या नहीं जानता है, तो पहले हम लिखेंगे he does not know, he does not know. Okay, अब देखिए यहां पर हु ऑलरेडी कंजंक्शन है, क्लॉज है, तो इस हु को पहले लिखेंगे हु। अब हु के बाद में किसी भी क्लॉज जहां कंजंक्शन होगा उसके बाद हम सब्जेक्ट को लाते हैं। सब्जेक्ट क्या है, सी, पहले सी को लिखेंगे, उसके बाद वर्ब is को लिखेंगे। और जब कंबाइन होगा क्लॉज में तो ये क्वेश्चन मार्क हट जाते हैं, इनके स्थान पर फुल स्टॉप हो जाएगा। क्लियर, इसी तरह से बनाना है। अगला देखिए, ही मे बी इनोसेंट, वे निर्दोष हो सकते हैं। आई डोंट नो, मैं नहीं जानता, क्या नहीं जानता, तो पहले क्या लिखेंगे, आई डोंट नो, पहले लिखेंगे आई do not know. Okay, अब देखिए I do not know, मैं नहीं जानता, क्या नहीं जानता। अब देखिए यहां पर क्या करेंगे हम, कंजंक्शन इफ या वेदर, इन दोनों में से किसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। चलिए मैं यहां पर वेदर ही लिख देता हूं, वेदर। अब आप यहां वेदर भी लिख सकते हैं, इफ का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब देखिए यहां पर है ही मे बी इनोसेंट, तो अब क्या करेंगे, मे बी को यहां पर कहता है कि वह निर्दोष हो सकता है, हो सकता है, मे बी, कंफर्म नहीं है, इसलिए हम सेंटेंस को जब कंबाइन करेंगे तो लिखेंगे ही इज। अब मे बी को हम इज में बदल देते हैं, he is innocent, innocent. Okay, अगला एग्जाम्पल है it is certain he will get good marks. It is certain, यह निश्चित है। क्या निश्चित है कोई पता नहीं, तो पहले इसको लिखेंगे it is certain, it is certain that, यह निश्चित है कि he will get good marks, वह अच्छा अंक प्राप्त करेगा। अब इसको लिख देंगे he will get good marks, that's all. अगला एग्जाम्पल देखिए, I do not know him, मैं उसे नहीं जानता हूं। समवन स्टोल माई वॉच, किसी ने मेरा घड़ी चुरा लिया। अब देखिए पहले हम इस पार्ट को लिखेंगे I do not know, I do not know, I do not know. अब देखिए बेटा यहाँ पर जो समवन है, किसी भी ह्यूमन बींग्स के लिए, किसी भी इंसान के लिए हम कंजंक्शन के रूप में complex sentence में हु का प्रयोग करते हैं। तो समवन मतलब किसी ने, यानी कि कोई इंसान की बात हो रही है, तो इस समवन के स्थान पर हम कंजंक्शन हु का प्रयोग करेंगे। Who, who, I don't know who stole my watch.
watch, बन गया। अगला एग्जाम्पल देखिए, your father will soon recover, तुम्हारे पिता जल्द ही स्वस्थ हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। We hope so, हम उम्मीद करते हैं, हम ऐसा उम्मीद करते हैं। तो हम ऐसा क्या उम्मीद करते हैं ये तो क्लियर नहीं हो रहा, इसलिए हम क्या लिखेंगे कि हम उम्मीद करते हैं, पहले इसी को लिखना है जिससे क्या का अर्थ निकलता है। तो we hope पहले लिखेंगे, we hope, अब यहाँ दैट लगा देंगे, we hope that, अब इस वाले पार्ट को आगे लिख देना है, we hope that your father will soon recover, recover. Okay, अब अगला पार्ट देखिए, where have you put my book, तुमने मेरा किताब कहाँ रखा है। अगला पार्ट कहता है टेल मी, मुझे बताओ। अब आपसे इतना कोई कहे टेल मी, मुझे बताओ, तो आप पूछोगे ना क्या, तो यही बात है यहाँ पर, टेल मी, मुझे बताओ, क्या बताओ भाई। तो जब क्या से, जिस पार्ट से क्या का सेंस निकलता है उसी पार्ट को हम पहले लिखते हैं सेंटेंस बनाते समय। तो टेल मी, मुझे बताओ, पहले लिखेंगे टेल मी, टेल मी, मुझे बताओ, क्या, क्या बताना है, where have you put my book. तो देखिए इसमें कंजंक्शन वेयर का प्रयोग होगा, वेयर, जैसा कि मैं बताया क्लॉज में जो कंजंक्शन होता है इसके जस्ट बाद फिर सब्जेक्ट को लाया जाता है। तो सब्जेक्ट इसमें क्या है, यू है, फिर मैं यू को लिखूंगा, वेयर you. अब देखिए फिर वर्ब है, helping verb, where you have, where you have put, put my book, full stop कर देंगे। तो बेटा यही जो है नाउन क्लॉज को कैसे कंबाइन करना है, इससे कोई भी आसान तरीका आपके लिए नहीं हो सकता है। बस ये है कि आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक कॉन्स्टेंस, कॉन्सेंट्रेशन में एकदम बिल्कुल आपकी पूरी पूरी फोकस होनी चाहिए इस स्क्रीन पर। आपको समझना होगा, एकांत में समझना होगा। और इसके बाद आप यदि किसी भी टॉपिक को सीरियसली लेते हैं, समझते हैं, तो वो हंड्रेड परसेंट नहीं बल्कि टू हंड्रेड परसेंट वो आपके लिए बेनिफिशियल होता है और आप इस चीज़ को अच्छी तरह से समझ पाते हैं। तो बेटा ठीक है, आज इस वीडियो का आप पूरा देखना। आपको कहीं भी कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे पास कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पर जल्दी एक्शन भी लेता हूं और आपको क्विक मैं सेटिस्फाई करने का भी प्रयास करूंगा। तो बेटा ठीक है, इसी शुभकामना के साथ फिर हम कल एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे। तब तक जय हिंद।